तो जब मैं इंटर्नशिप का टेस्ट देने गया, पहला टेस्ट दिया क्लियर नहीं हुआ, दूसरा दिया, नहीं हुआ, इंटरव्यूज दिए सेम रिजल्ट, कुछ भी नहीं हुआ। तो उनमें एक सेल्फ डाउट आता है यार कि क्या ये सही करियर चॉइस है, क्या मैं सही जगह पर जा रहा हूँ या फिर सिंपल सरकारी की तैयारी कर लेता हूँ, क्या CODING ऐसी चीज़ है जो मेरे लिए बनी है, क्या मुझे करनी चाहिए। तो कल मैंने यूट्यूब पर एक लाइव सेशन किया, बहुत सारे बच्चों के सेम डाउट आए कि भैया CODING समझ नहीं आती, भैया CODING में मन नहीं लग रहा, मज़ा नहीं आ रहा, इंटरेस्ट पैशन अंदर से नहीं आ रहा, मेरे साथ वाला दोस्त कर रहा है तो इसलिए मैं भी कर रहा हूँ, कुछ मतलब रीज़न नहीं है मेरे पास CODING क्यों कर रहा हूँ मैं, या फिर मुझे वो पैकेज दिख रहा है तीस लाख चालीस लाख पर एनम का, उस पैकेज की वजह से पैसे कमाने की वजह से मैं कर रहा हूँ। पैसे कमाना is not a बेकार चीज़, आप बिल्कुल कमा सकते हैं, अच्छी बात है पैसे कमाना, अच्छे तरीके से कमाया जाए तो ठीक है। तो ये चीज़ है आपके मन में डाउट है, अगर आपको ये पक्का करना है कि क्या ये CODING वाली चीज़ मुझे करनी चाहिए नहीं करनी चाहिए, पर डिसीजन लेना है तो ये वीडियो उसी के ऊपर है। हेलो जी, कैसे हो सारे, this is Love Babbar. इस वीडियो में बात करने वाले हैं CODING के बारे में कि क्या CODING आपके लिए राइट करियर चॉइस है या नहीं। पहले बात करते हैं कि जो आपके मन में डाउट आ रहा है कि यार मुझे समझ नहीं आ रही, या फिर मुझे मज़ा नहीं आ रहा, या फिर कर रहे हैं बस यार पता नहीं क्यों कर रहे हैं बट कर रहे हैं, वो चीज़ क्यों हो रही है। प्रॉब्लम स्टेटमेंट समझते हैं पहले, क्या दिक्कत कहाँ आ रही है। कुछ बच्चे ऐसे हैं जो इलेवन ट्वेल्थ में बिना CODING वाले सब्जेक्ट के साथ आए हैं। क्या मतलब है इस बात का? जैसे मैं अपनी बात करूं तो इलेवन ट्वेल्थ के जो science के बच्चे होते हैं उनके पास एक Programming का सब्जेक्ट होता है जिसमें सुमिता अरोड़ा पढ़ते हैं, जहाँ पर उनको पता होता है सी प्लस प्लस के बारे में, ठीक है। हमारे स्कूल में क्या था कि इन्फॉर्मेटिक्स प्रैक्टिस जो कॉमर्स वाले बच्चों का सब्जेक्ट होता है वो हमें पढ़ाया गया था, मैं भी science से था। तो जब मैं college में एंटर करता हूँ तो बहुत सारे बच्चों को पहले से सी प्लस प्लस आती है, उनको Programming का अच्छा खासा ज्ञान है, और मुझे Programming के नाम पर सिर्फ वो ट्रायंगल प्रिंट करना आता है, स्टार वाला वन टू थ्री वाला ट्रायंगल प्रिंट करना आता है, बेसिकली मुझे सिर्फ लूप्स आते हैं। तो वहाँ डर लगता है कि यार इनको इतना सब कुछ आता है, इनको एडवांटेज है, मुझे कुछ भी नहीं आता। वो एक चीज़। नॉन सी एस स्टूडेंट्स कि आपकी ब्रांच सी एस वाले नहीं है बट आपको जाना सॉफ्टवेयर फील्ड के अंदर है, वहाँ आप डरते हो कि यार जो सॉफ्टवेयर वाले बंदे हैं उनको सब कुछ आता है, हमें तो कुछ भी नहीं आता। तो वहाँ एक डर आता है कि क्या ये फील्ड मेरे लिए है, क्या मैं सॉफ्टवेयर डोमेन में एंटर करूँ या ना करूँ। थर्ड, आप सी एस ब्रांच के ही बच्चे हो तो आप गलती कहाँ कर रहे हो, आप क्वेश्चन करो बट वो सॉल्व नहीं हो रहे हैं। आपने कोई क्वेश्चन एक हफ्ते पहले किया था, दोबारा ट्राई करो सॉल्व करने का, वो नहीं हो पा रहा है। आप इंटर्नशिप का टेस्ट देने गए, फुल टाइम अपॉर्चुनिटी किसी कंपनी में टेस्ट देने गए, इंटरव्यू देने गए, आपसे क्वेश्चन नहीं हो रहे हैं। इंटरव्यूअर ने आपसे क्वेश्चन पूछा, आपने वो क्वेश्चन कभी किया हुआ था बट जब उसने पूछा आपका दिमाग एकदम ब्लैंक हो गया। जब आप CODING टेस्ट दे रहे हो ऑनलाइन, आप स्पीड नहीं पकड़ पा रहे हो, आपके दोस्त ने आधे घंटे में तीन क्वेश्चन कर दिए हैं, आप तो अभी पहले वाले में अटके पड़े हो। तो ये सारी चीज़ें जो हैं इसकी वजह से आपके अंदर इनसिक्योरिटी आ रही है कि यार पता नहीं यार ये फील्ड मैंने सही चूज़ करी है कि नहीं करी है, मुझसे नहीं होगा यार, मुझसे नहीं होगा। तो इनके बारे में बात करने वाले क्या तीन चीज़ें, तीन रूल्स आपको देखने हैं जिससे आप डिसीजन ले सकते हैं कि हाँ यार ये डोमेन मेरे लिए है, इसमें मैं आतंक मचाने वाला हूँ। तो स्टार्ट करते हैं। पहला point, find your reason. Reason find करना बहुत इंपॉर्टेंट है। एक्सटर्नल मोटिवेशन जो आपको मिलती है, आप यूट्यूब पर आए, आपने कोई वीडियो देखी, इसमें उसने बताया कि इस बच्चे का पैकेज 40 लाख पर एनम लगा है, तो आपको अच्छा लगा कि यार पैसे मुझे भी कमाने हैं और 40 लाख पर एनम बहुत अच्छा अमाउंट होता है। तो उस केस के अंदर आपको अच्छा लगा कि यार महीने के लाख डेढ़ लाख रुपए कमाऊंगा, बहुत अच्छा लग रहा है आपको। एक्सटर्नल मोटिवेशन आपको मिल गई कि हाँ ठीक है, तो वो छोटा सा पुश आपको दे देती है, एक दो दिन के लिए आपको पुश मिल गया, आपने वो वीडियो देखी थी इसलिए।
बट अगर आपको लॉन्ग टर्म में पुश चाहिए तो आपको अपना खुद का रीजन चाहिए। आपको पता होना चाहिए कि आप CODING क्यों कर रहे हो। क्यों का जवाब आपके पास होना चाहिए। क्यों का जवाब क्या क्या हो सकता है? आपको मजा आता है करने के अंदर, ये एक जवाब है। मजा क्यों आता है वो आगे डिस्कस करने वाले हैं। आपको पैसे कमाने हैं, पैसे कमाना कोई बुरी चीज़ नहीं है, अच्छी चीज़ है, अच्छे तरीके से कमाया जाए तो। ये एक चीज़ है। CODING में सिर्फ ये नहीं कि जॉब करोगे तभी पैसे कमा पाओगे, और भी तरीके हैं जैसे फ्रीलांसिंग। फ्रीलांसिंग में स्टार्टिंग थोड़ी मुश्किल होती है, बट अगर आप एक बार पकड़ लेते हो फ्लो तो महीने के तीन चार लाख कमाना बहुत आसान होता है। मेरे कुछ दोस्त हैं, B P I T, I P university का एक college है, उसमें पढ़ते थे, तो उन्होंने Placement में बैठे ही नहीं, ठीक है, ऑफ कैंपस भी ट्राई नहीं किया, सिंपल फ्रीलांसिंग कर रहे हैं, महीने के तीन तीन चार चार लाख रुपए निकाल रहे हैं। वो बात अलग है जब मैं उनसे पूछता हूँ कि भाई कितने पैसे कमा रहे हो, तो बोलते हैं कि अरे बस दाल रोटी चल रही है, <laughs> ठीक है। तो ये एक चीज़ है। आपके मन में होगा कि मुझे स्टार्टअप करना है बट कैपिटल नहीं है, तो आपने सोचा कि यार सॉफ्टवेयर डोमेन में जाता हूँ, दो तीन साल काम करूंगा, तीस चालीस लाख रुपए कमा के बाहर आके फिर अपनी कैपिटल को यूज करके अपना स्टार्टअप ओपन कर लूंगा। रीजन आपके पास होना चाहिए, रीजन होगा तो आप लॉन्ग टर्म में पुश मार पाओगे और CODING कंटिन्यू कर पाओगे, नहीं तो चार दिन एरे के क्वेश्चन करके चौथे दिन बोलोगे नहीं भाई अपने बस की बात नहीं है, हम छोड़ रहे हैं। रीजन फाइंड आउट करना है। बात करते हैं सेकंड पॉइंट की। अगर आपको स्विमिंग करनी है, अगर आपको तैरना सीखना है, तो आपके लिए मस्ट है कि आपको पानी में उतरना पड़ेगा, ठीक है। सेम उसी तरह अगर आपको एक तगड़ा Coder बनना है, तगड़ा programmer बनना है, डेवलपर बनना है, तो आपको CODING करनी पड़ेगी, हैंड्स ऑन प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। ये आपके लिए मस्ट है। ये नहीं कि हम बेड पे बैठे हैं, वीडियोस देख रहे हैं, बढ़िया चिप्स खा रहे हैं और वीडियो देख के बोल रहे हैं कि हाँ समझ आ गया, अब तो मैं बना लूंगा। जब तक हाथ नहीं चलेंगे, दिमाग नहीं चलेगा, तब तक मजा नहीं आने वाला है। तो ट्राई करना पड़ेगा, एफर्ट डालना पड़ेगा। अब उस चीज़ की बात करते हैं, कुछ लोग आपकी क्लास में होंगे जो CODING करते हैं और आप उनसे पूछते हैं भाई तू कैसे कर लेता है, तो बोलते हैं कि यार मुझे मज़ा आता है। तो ये जो मज़ा आता है ना, ये बहुत सारे बच्चों को डीमोटिवेट कर देता है कि यार मुझे तो कोई मज़ा नहीं आ रहा है, इसको मज़ा कैसे आ रहा है। अब मैं आपको बताता हूँ कि मज़ा क्यों आता है। जो बच्चा बोल रहा है मुझे मज़ा आता है, वो इसलिए बोल रहा है क्योंकि उससे क्वेश्चन सॉल्व हो रहे हैं। उसका जब स्टार्टिंग का टाइम था दो तीन महीने, जब उसने बिल्कुल स्टार्ट किया शुरू किया दो तीन महीने, तब उसको भी दिक्कत आई होगी, बट वो टिका रहा। अब उसने इतना सीख लिया कि जब वो क्वेश्चन करता है उससे सॉल्व हो जाते हैं। तो सॉल्व होने के बाद तो हर किसी का मजा आता है, ठीक है। अगर मैं आपको दस क्वेश्चन दूं फिजिक्स के और आपको दस के दस आते हो तो आप बोलेंगे मुझे फिजिक्स करने में मजा आ रहा है यार, I think ये मेरा इंटरेस्ट है। तो मजा तभी आता है जब चीज़ें आपसे सॉल्व हो जाती हैं। सेकंड चीज़ लालच। कैसे? ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स पर जाओगे, वहां पे आपको रेटिंग देते हैं, स्टार देते हैं कि तीन स्टार Coder है, चार स्टार Coder है, आपको टैग्स देते हैं कि भाई ये कैंडिडेट मास्टर है, ये रेड Coder है। टैग्स, रेटिंग, स्टार, आपका जो ग्रुप है पीयर ग्रुप, ठीक है, उनके साथ आप Code कर रहे हो, उन चार बंदों में आप तगड़े हो, आपको अच्छा लग रहा है कि हाँ भाई मैं तो चैंप हूँ, हेल्दी कॉम्पिटिशन। तो ये सारा लालच जो है ये भी आपको एक पुश देता है कि हाँ भाई तू CODING कर। तो जो मजा आता है ना वो सारा का सारा यहाँ पर होता है कि आपसे क्वेश्चन सॉल्व हो रहे हैं इसलिए मजा आ रहा है। आप रेटिंग को और बढ़ाना चाह रहे हो, स्टार को और बढ़ाना चाह रहे हो, LinkedIn पर पोस्ट डालना चाह रहे हो कि यार I am glad to announce कि अब मैं पांच स्टार Coder बन गया हूँ। तो वो चीज़ की वजह से आपको मजा आ रहा है, आप और लगे पड़े हो CODING के अंदर। इस चीज़ को ध्यान में रखना है। अब सवाल वीडियो का ये था कि क्या CODING मेरे लिए है, तो इसका सिंपल शॉर्ट आंसर है, ये सवाल आपके मन में तभी आया क्योंकि आपसे क्वेश्चन सॉल्व नहीं हुए। अगर आपसे क्वेश्चन सॉल्व हो रहे होते तो आपको मजा आ रहा होता नॉर्मल एकदम, ठीक है। तो आपसे क्वेश्चन सॉल्व नहीं हो रहे हैं, रीजन समझते हैं हमसे क्वेश्चन सॉल्व क्यों नहीं हो पा रहे हैं, कहां पे हम गलती कर रहे हैं। छह चीजों के बारे में बात करने वाले हैं। ये छह चीजें अगर आप सुधार लेते हैं तो आप पता लगा पाएँगे कि यार CODING आपके लिए है कि नहीं है। पहली चीज, फंडामेंटल आपके स्ट्रांग नहीं है, कॉन्सेप्ट आपको पकड़ नहीं बन पाई है। मान लेते हैं बाइनरी सर्च का आप एक क्वेश्चन कर रहे हैं, आपने ये तो समझ लिया वीडियो देखी कि बाइनरी सर्च कैसे होती है, ठीक है, मिड है, लेफ्ट है, राइट है, ऐसे ऐसे है, ठीक है। बट जब एक थोड़ा सा टेढ़ा क्वेश्चन आया, मान लेते हैं वो बुक एलोकेशन वाला क्वेश्चन आ गया, तो आपको पता नहीं चला कि इसमें बाइनरी सर्च अप्लाई कैसे करनी है। आपने वो समझ लिया कि बाइनरी सर्च होता क्या, व्हाट समझ लिया आपने, बट एप्लीकेशन वाला पार्ट आपको समझ में नहीं आया, आपके फंडामेंटल्स, आपके कॉन्सेप्ट स्ट्रांग नहीं है। इस चीज़ पर ध्यान देना है। सेकंड चीज़ की बात करते हैं जो कि है कि आप लेवल वाइज क्वेश्चन नहीं सॉल्व कर पा रहे हैं। कैसे? आपने चार इजी लेवल के क्वेश्चन किए, आपने सोचा कि अब तो मैं चैंप हो चुका हूँ, सीधा उठा लिया हार्ड लेवल का क्वेश्चन, अब वो आपसे नहीं हो रहा है, अब आप डिमोटिवेट हो रहे हैं, फिर बोल रहे हैं कि नहीं यार CODING अपने बस की बात नहीं है। तो स्टेप बाय स्टेप चलेंगे, पहले ईजी करेंगे, मीडियम करेंगे, हार्ड करेंगे, इस तरीके से जाना है। सीढ़ियाँ इसलिए होती है कि एक एक करके चलना, ये नहीं कि छलांगे मार के चढ़ते जाओ ऊपर, नहीं गिर जाओगे भाई, देख के थोड़ा। थर्ड और मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज, कंसिस्टेंसी बहुत इंपॉर्टेंट है। ये नहीं करना है कि पहले हफ्ते में बैठे हर दिन आठ आठ घंटे CODING कर ली, एक हफ्ते गैप ले लिया, फिर तीसरे हफ्ते फिर बैठ के दो दो घंटे CODING करना। ना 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 भाई, तू सिर्फ तीन तीन घंटे कर ले, बट लगातार कर, कंसिस्टेंटली करेगा तभी फायदा होने वाला है। मैं आपको बताऊं एग्जाम्पल के लिए, मैंने दो साल बाद अभी लीट कोड दोबारा शुरू करा, तो मैं कॉन्सेप्ट भूला पड़ा था कि यार ये कैसे कर, मुझे पता है कि मैंने क्वेश्चन किया हुआ पहले, बट क्या था भूल गया। इसका मतलब कंसिस्टेंसी आप रखोगे तभी आपको चीज़ें याद आएंगी कि हाँ ऐसा किया हुआ था, किया हुआ था। मुझे अभी फिर दोबारा एक महीना लगेगा, एक महीने बाद फिर दोबारा फ्लो में आ जाएंगे हम कि ठीक है हाँ ऐसे करते हैं, ऐसे करते हैं, ऐसे करते हैं। तो उस चीज़ का ध्यान रखना है, कंसिस्टेंटली काम करना है। भले आप कम घंटे दो, तीन से चार घंटे पर डे दे दो, पर लगातार देने हैं यार, बीच में गैप मत देना, वो चीज़ आपको खराब कर देगी। ये बात हमें समझ में आ चुकी है। अब बात करते हैं number of questions, quality of questions, variety of questions, इनमें कमी नहीं होनी चाहिए। ये मत सोचना कि अगर मैं तीस क्वालिटी क्वेश्चन कर लूंगा तो मैं चैम्प बन गया, ना ना ना, नंबर भी इंपॉर्टेंट है, क्वालिटी of क्वेश्चंस भी इंपॉर्टेंट है, वैरायटी of क्वेश्चंस भी इंपॉर्टेंट है, इन पे भी ध्यान देना, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। पांचवा पॉइंट कि भैया मैं क्वेश्चन कर लेता हूँ पर दो हफ्ते बाद भूल जाता हूँ, तो मेरे भाई आप रिवीजन नहीं कर रहे हो। पांचवा पॉइंट है कि आपको रिवाइज करने पर ध्यान देना है। आपने क्वेश्चन किया, भाई एक नोटबुक बनाओ, आपको क्वेश्चन करने के बाद लगा कि यार बहुत प्यारा क्वेश्चन है, जैसे कि लार्जेस्ट बीएसटी वाला क्वेश्चन होता है, जब मैंने सॉल्व किया मुझे लगा कि बहुत बहुत प्यारा क्वेश्चन है यार, और मैंने बिना सोल्यूशन देके सॉल्व किया था, तो मैंने जाके उसको लिखा कॉपी में कि ठीक है भाई ये हर दो हफ्ते बाद मैं उसको सोचता हाँ कैसे किया था, ऐसे किया था, ऐसे किया था, ठीक है वेरीफाई कर लिया क्वेश्चन आंसर देख के, हाँ ठीक है बिल्कुल सही है, मजा आ रहा है। रिवाइज आपको करते रहना है, नहीं तो पिछली पूरी की पूरी मेहनत आपकी मिट्टी हो जाएगी। इस चीज का ध्यान रखना है। Fifth point, revision is must. Six point की बात करता हूँ, आपका एग्जीक्यूशन वर्कफ्लो जो है बहुत बेकार है। मतलब क्या इस बात का, इस बात का मतलब यह है कि आपने क्वेश्चन देखा, सॉल्व मारा, हटाया, क्वेश्चन देखा, सॉल्व मारा, हटाया, फिर दोबारा क्वेश्चन कभी ना कभी आया, भूल गए कैसे किया था, सेम डे भी आ जाएगा तो भूल जाओगे। क्यों? करना क्या है, कॉपी पेन का यूज करना है। कोई भी क्वेश्चन है पहले उसको एडिटर पे नहीं लिख रहे हैं हम, हम पहले कॉपी पेन पे लिखेंगे यार, क्योंकि जब हाथ जो लिख देंगे ना यार, वो दिमाग बहुत ज्यादा टाइम तक याद रखेगा। तो इस चीज का ध्यान रखना है कि कोई भी क्वेश्चन मेरे सामने आए, मैं पहले उसकी अप्रोच या उसका Code कॉपी पेन का यूज करके लिखने वाला हूँ। बहुत इंपॉर्टेंट है। सुनने में लगेगा कि भाई ये तो पुराने जमाने की बातें हैं, नहीं, बट ये बहुत फायदे वाली बातें हैं। इसको ट्राई करके देखो पांच दिन भी, तो बहुत बहुत इफेक्टिव चीजें हैं। ठीक है, यहाँ पे मैं समझ में आ गया कि हम क्या क्या चीजें गलत कर रहे थे, इनको अगर हम सुधार लेंगे तो हमारा लेवल किस मुकाम पर पहुँच जाएगा। पहली चीज़ कॉन्सेप्ट पर पकड़ होनी चाहिए। सेकंड चीज़ लेवल वाइज क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। थर्ड कंसिस्टेंसी पर काम करना है। Number of questions quality of questions variety of questions देखने हैं। रिवीजन आपको करनी है। एग्जीक्यूशन वर्कफ्लो कॉपी पेन का यूज करना है। ये चीज़ मैं समझ में आ चुकी है। Third and last point time देना पड़ेगा। भाई ऐसा नहीं है कि दो दिन में आपको पता लग गया कि CODING आपके लिए नहीं है, मैं तो CODING के लिए बना ही नहीं हूँ, ऐसा वैसा कुछ नहीं, ठीक है। आपको टाइम देना पड़ेगा। एग्जाम्पल के लिए जब मैं college में था, मेरा एक डाउट था कि यार मैं एंड्रॉइड करूँ या वेब डेव करूँ, एंड्रॉइड करूँ या वेब डेव करूँ। सोच सोच में बहुत टाइम निकाल दिया, तो बाद में सोल्यूशन ये निकलता है। अगर मुझसे अब कोई बच्चा पूछता है कि भैया मैं एंड्रॉइड करूँ, वेब डेव करूँ, एमएल करूँ, करूँ क्या, मैं बोलता हूँ भाई पंद्रह पंद्रह दिन सबको दे दे, ठीक है। पंद्रह दिन में मैं ये नहीं बोल रहा कि सब कुछ तेरे को आ जाए कि हाँ एंड्रॉइड में ये सारी चीज़ें हैं या वेब डेव में ये सारी चीज़ें, बट ये आइडिया लग जाएगा कि एंड्रॉइड करने में ज़्यादा मजा आ रहा है या वेब डेव करने में ज़्यादा मजा आ रहा है। जहाँ ज़्यादा मजा आ रहा है वो चीज़ पकड़ ले। किसी भी चीज़ को पकड़ने से, किसी भी डोमेन को पकड़ने से नुकसान नहीं होगा। आपको ये मेक श्योर करना है कि उस पर्टिकुलर डोमेन में चैम्प अगर कोई है तो वो आप हैं, इस चीज़ का ध्यान रखना है, ठीक है। तो कोई भी कर लो, टाइम दो, पंद्रह पंद्रह दिन देके आपको मजे जिसमें आए वो कंटिन्यू कर लो। सेम चीज़ अगर आप डी एस एल को कर रहे हो, आप सी पी कर रहे हो, प्रोजेक्ट डेवलपमेंट कर रहे हो, Programming कर रहे हो, तो आपको एटलीस्ट तीन महीने देने पड़ेंगे, ठीक है। तीन महीने में क्वेश्चन सॉल्व हो रहा है नहीं हो रहा है वो नहीं सोचना, आपको देने हैं, करना है। चार घंटे पर दिन निकालो, तीन महीने करो, उसके बाद डिसाइड करो कि मुझसे यार हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। हो रहा है बहुत अच्छी बात है, नहीं हो रहा और फील्ड एक्सप्लोर करो, और डोमेन एक्सप्लोर करो। ये इकलौता डोमेन नहीं है जहाँ पे आप पैसे कमा पाओगे और लर्निंग ले पाओगे, और भी हजार डोमेन है, ठीक है। तो इस चीज़ का ध्यान रखना है, टाइम दो, तीन महीने एटलीस्ट दो, और उसके बाद एनालाइज करके सोचो कि यार ये मुझे करना है या नहीं करना है। इस चीज़ को समझना पड़ेगा। इस Video में इतना ही, हमने तीन पॉइंट डिस्कस करे हैं। पहला, हमें अपना रीजन ढूंढना है क्यों, क्यों बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। सेकंड, हमने गलतियां डिस्कस करी कि आप क्या-क्या गलतियां कर सकते हो, इनको सुधार लोगे तो थोड़ा अपलिफ्ट हो जाओगे। थर्ड, टाइम देना पड़ेगा, तीन महीने एटलीस्ट दो, उसके बाद सोचो कि आपको कंटिन्यू करना है कि नहीं करना है। तो इस Video में इतना यार। अगर टिके हो तो लिख देना कमेंट सेक्शन में जाके टिके हुए हैं। फीडबैक आपका बहुत इंपॉर्टेंट है, कुछ भी अच्छा कर रहे हैं वो बताएं कमेंट सेक्शन में, कुछ भी हम गलत कर रहे हैं कमेंट सेक्शन में बताएं, नए आइडियाज कमेंट सेक्शन में बताएं। फायदा क्या होगा, एंगेजमेंट बढ़ जाएगी Video की और ज़्यादा लोगों तक हम पहुंच पाएंगे। मुझे भी खुशी होगी, आपको भी खुशी होगी, साथ में हम सब ग्रो करेंगे। इस Video में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट Video में, तब तक के लिए बाय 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 बाय।